हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के वीडियो में मैं आपको ख्याल गाइकी के बारे बताऊंगी कि ख्याल किसे कहते हैं संगीत में ख्याल को क्या कहा जाता है क्या चीज़ है ख्याल एक फार्सी भाषा का शब्द है जिसका आर्थ होता है कल्पना इमिजिनेशन और इस कल्पना के अधार पे भी गायक अपनी भावों की प्रस्तुति देता है इसमें शब्दों की कमप्रधानता होती है कुछी शब्दों को अपने भाव के तारा तरह तरीके से विस्तार करना ही ख्याल कहलाता है इसमें गायक जो है सरगम, अलापतान, कड, मीर, आदी का प्रियोग करता है और उसके नियमों का पालन करते हुए अपने भाव को बहुत सुन्दर दरीके से प्रिस्तुत करने का प्रियास करता है कहा जए कि ख्याल एक शिंगारेस प्रदान का एकी है जो अतिन्द मधूर होती है और राग के नियमों में बनी होती है इसमें गमक की आवशकता नहीं होती है गमक यानि गमीरता उत्पन के स्वरों को हम लोग गमक कहते हैं इनका प्रियोग इसमें नहीं होता है इसमें से राग की मधूरता को ध्यान में दिया जाता है हम क्या करते हैं कभी-कभी जिस राग का हम ख्याल गाते हैं कभी-कभी उसमें रंजक्ता उत्पन करने के लिए अनिरागों की छाया भी इसमें प्रियोग कर लेते हैं तो खया जो है आपके दो होते हैं एक बलंबित ख्याल और एक मद्ध ख्याल बलंबित ख्याल को हम बड़ा ख्याल भी कहते हैं और मद्य ख्याल को हम छोटा ख्याल भी कहते हैं इन दोनों की दोई भाग होते हैं इस्थाई और अंतरा तो इसमें जो कम्टीशन में जो कोशन्स आते हैं इसे related वो किस तरीके से बनते हैं कि पहली बात तो यही है कि खयाल किसे कहते हैं या किस शब्द से बना है तो इसका आंसर हो गया कि खयाल जो है कल्पना शब्द से बना है इसके पत्ति आपकी फार्सी भाषा के फार्सी भाषा के शब्द से हुई है फार्सी भाषा का प्रकार के होते हैं तो ख्याल जो हैं दो प्रकार के होते हैं बलंबित ख्याल और मद्ध ख्याल के कितने भाग होते हैं तीसा कुर्शन बहुत ही इंपोचेंट होता है यह जरूर आता है कि ख्याल के कितने भाग होते हैं तो ख्याल के सिर्फ दो ही भाग होते हैं इस्थाई और अंतरा ख्याल में हम किन-किन चीज़ों का प्रियोग करते हैं ख्याल में हम सरगम है अलापतान है मीर है कर्ण है इन सब शब्द इन सब चीज़ों का प्रियोग करके अपने भाव की प्रस्तुदी करते हैं एक कोशन ये भी बंदा है, कि ख्याल गाएकी किस प्रकार की गाएकी है, तो ख्याल गाएकी एक शिंगार रैस्परदान गाएकी है तो आशा करती हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा कि ख्याल किसे कहते हैं और अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक किजे शेर करिए और सब्सक्राइब करिए थैंक यू